अपनी तैयारी को आसान बनाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें A R career point YouTube channel और इस घंटी को ऑल पे क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
मैट्रिक बोर्ड परीक्षा अर्थात कि आपके क्लास टेंथ का परीक्षा काफ़ी नज़दीक है, तो ऐसे में समय की मांग यही है कि आपको पहले से ज़्यादा पढ़ाई करना है, उसके साथ साथ आपको रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि अगर आप रिवीजन नहीं करेंगे तो आप पीछे के सभी चीज़ भूल जाएंगे और आपको इसमें बचे हुए समय में सिर्फ वीवीआई प्रश्न पढ़ने की आवश्यकता है। तो आपके इन सभी काम को आसान करने के लिए आप जानते हैं इस चैनल पे डेली शाम में आपके लिए हम लोग एक क्लासेस लेकर आते हैं। इस क्लास का एक ही मकसद है कि आपका रिवीजन हो। तो इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग आपके क्लास टेंथ के विज्ञान के एक शानदार नए मॉडल पेपर की चर्चा करेंगे। ये मॉडल पेपर बिल्कुल इंग्लिश और हिंदी दोनों माध्यम के छात्रों के लिए सेट किया गया है, ताकि आपको बिल्कुल ओरिजिनल एग्जाम वाला फीलिंग आए, आपको लगे कि एग्जाम के जैसे प्रश्न पत्र आता है इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, वैसे प्रश्न पत्र आप सॉल्व कर रहे हैं। उसके साथ साथ आज की इस क्लास से आपके हंड्रेड परसेंट साइंस के सिलेबस का रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के सभी चैप्टर से प्रश्न लिया गया और नया मॉडल पेपर है अस्सी ऑब्जेक्टिव वाला, और यहाँ से सीधे सीधे प्रश्न आएंगे। चलिए ऑब्जेक्टिव प्रश्न की शुरुआत करते हैं। एक एक प्रश्न का आंसर देने का प्रयास कीजिए। आप जिस मीडियम के छात्र होंगे, इंग्लिश हिंदी माध्यम के, यहाँ पे दोनों माध्यम में प्रश्न सेट किया गया है, तो आप अपना अपने हिसाब से प्रश्न को रीड करके आंसर दीजिए। अस्सी ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, चालीस का जवाब देना है, इसके लिए चालीस अंक और ओएमआर सीट आपको दिया जाएगा। पहला नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन एक जैव अनिम्नकरणीय पदार्थ है। इंग्लिश मीडियम वाले छात्र अपने क्वेश्चन को रीड कर पा रहे होंगे। कह रहा है इसमें से कौन, देखिए ध्यान से प्रश्न को समझना है कि जैव अनिम्नकरणीय पदार्थ है। जितने भी स्टूडेंट कभी भी आप क्लास को देखें आंसर सोचिएगा जरूर, इसीलिए आपको समय दिया जा रहा है, तो आंसर सोचिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करते चलिएगा। जितने भी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि सर ऑप्शन ए डीडीटी, तो आपका बिल्कुल सही है, क्योंकि पूछा था जैव अनिम्नकरणीय पदार्थ कौन है। आगे बढ़ेंगे सर, दूसरे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है, आपको जल्दी से पढ़ना है और आंसर कमेंट करना है। प्रश्न आपसे कह रहा है कि मानव का उद्भव स्थान है। पहला का मैं आंसर बता चुका हूं, क्या होगा, ऑप्शन ए डीडीटी। चलिए दूसरे नंबर प्रश्न का आंसर देने का प्रयास कीजिएगा कि the place of origin of humans is, मानव का उद्भव स्थान कौन सा देश को हम लोग मानते हैं। तो बिल्कुल सही, जितने भी छात्र कह रहे हैं कि sir option A, option A आपका आंसर बिल्कुल सही है, अफ्रीका को मानते हैं। याद करते चलिएगा जो भी प्रश्न नहीं मालूम होगा। तीसरे नंबर प्रश्न का आंसर किसी छात्र का गलत नहीं होना चाहिए, सभी स्टूडेंट इसका आंसर कमेंट करने का प्रयास करेंगे कि बाघ उपभोक्ता है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है the tiger is a consumer of, बाघ किस पोषी स्तर का उपभोक्ता है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर देखते हैं कितने स्टूडेंट दे पाते हैं। तो जितने भी छात्रों का कमेंट बॉक्स में आ रहा है कि सर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। आप पढ़े होंगे उपभोक्ता के स्तर, जैसे बाघ का पूछा है तो आपको याद होना चाहिए घास, तो घास किस श्रेणी का होगा, प्रथम पोषी स्तर का। उसको क्या खाता है, हिरन, तो ये किस श्रेणी का होगा, द्वितीय। और हिरन को क्या खाता है, बाघ, तो ये किस श्रेणी का होगा, तृतीय। ऐसे ही लॉजिकल और आसान आसान प्रश्न बोर्ड एग्जाम में आते हैं। जैसे ही आपको प्रश्न देखने को मिलेगा इंग्लिश और हिंदी माध्यम में। चौथे नंबर प्रश्न का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट करने का प्रयास करेंगे कह रहा है किण्वन क्रिया पाई जाती है। किण्वन क्रिया किसमें पाया जाता है? इंग्लिश मीडियम वाले छात्र अपने क्वेश्चन को रीड करेंगे और आंसर कमेंट कीजिएगा कि किण्वन क्रिया किसमें पाया जाता है। काफी छात्रों का सही आंसर आ रहा है, जो भी स्टूडेंट इसका डेली क्लास करें उनका बिल्कुल सही आंसर आएगा। इसका आंसर है ऑप्शन सी, ईस्ट में किण्वन पाया जाता है। आगे देखिए पांच नंबर प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, पढ़िए और आंसर देने का प्रयास कीजिए। परीक्षा में अब काफी कम समय है तो आपको बिल्कुल गंभीरता से सभी क्लास को लेना है। और जब भी आप देखें एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस चैनल पे बिल्कुल आपको कम क्लासेज आपके लिए डेली लाया जाता है, इतना ही हम लेकर आते हैं जिससे कि आपका रिवीजन हो और उन सभी प्रश्न को आप याद रख सकें और वहां से सीधे सीधे प्रश्न आए। तो पांच नंबर प्रश्न क्या कह रहा है आपसे कि मनुष्य, बिल्ली तथा चमगादड़ के अग्रपाद, देखिए क्या पूछा है, अग्रपाद अंग जो है वो कौन से अंग के उदाहरण है, यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो काफी स्टूडेंट का आंसर कमेंट बॉक्स में आ रहा है कि sir option A, option A इसका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। पांच का क्या होगा, ऑप्शन ए याद रखेंगे, समजात अंग। आगे बढ़ेंगे, छठे नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि किसी जीव की जीनी संरचना कहलाती है। ध्यान से देखिएगा प्रश्न क्या पूछा है कि किसी जीव की जीनी संरचना क्या कहलाता है, वही आपको बताना है। तो नहीं मालूम होगा तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, जीनोटाइप। क्या कहलाता है? जीनोटाइप। सीधे सीधे आपके बायोलॉजी के बुक से प्रश्न लिया गया है। सात नंबर प्रश्न कह रहा है कि लसिका का रंग होता है। देखिए यहां से आपके पूरे मैं शुरू में ही बोल दिया, हंड्रेड परसेंट विज्ञान का सारा थ्योरी का आपका रिवीजन हो जाएगा। प्रश्न पूछा आपसे कि लसिका का रंग किस कलर का होता है, जल्दी से बताएंगे सभी छात्र। तो जितने भी स्टूडेंट का राइट आंसर आ रहा है कि ऑप्शन सी हल्का पीला लाइट येलो कलर का होता है लसिका का रंग, तो आपका चला आंसर बिल्कुल सही है और आपका तैयारी बिल्कुल समझिए शानदार चल रहा है, आपका शानदार रिजल्ट आएगा साइंस के पेपर में, तो आपका बिल्कुल अच्छा अंक आने वाला है। आठ नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि सही खाद्य श्रृंखला का उदाहरण है। चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, क्या पूछा है आपसे कि example of correct food chain is, जल्दी से बताइएगा कौन सही है। ये सभी कॉमन सेंस पे बेस्ट प्रश्न होते हैं, इसका आंसर किसी भी स्टूडेंट को एग्जाम में गलत नहीं करना है। तो जैसे ही ये प्रश्न दिखाई देगा आपको ओ एम आर सीट पे ऑप्शन डी कलर कर देना है। देखिए सही खाद्य श्रृंखला करेक्ट फूड चेन क्या बना रहा है, ऑप्शन डी पे। घास को बकरी खाता है, बकरी को बाघ, तो याद रखेंगे ऑप्शन डी के साथ आंसर चला जाएगा। नाइन नंबर प्रश्न देखिए फिजिक्स से शुरुआत हो चुका है। कह रहा है प्रश्न आपसे कि यदि एक वस्तु दृष्टा के नेत्र की ओर लाई जाए तो नेत्र लेंस की फोकस दूरी। कह रहा है कि एक वस्तु आपके नेत्र के दृष्टि की तरफ लाया जा रहा है, पास आपके लाया जा रहा है, तो आपके फोकस दूरी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। बड़ा ही शानदार प्रश्न है, आपको बताना है कि फोकस दूरी पे क्या प्रभाव पड़ेगा। अगर आप लाइट चैप्टर का अध्ययन किए होंगे तो आपको मालूम होगा कि जो लाइट में ह्यूमन आई चैप्टर है कि ये फोकस दूरी क्या होगा, घटेगा, क्योंकि जब से ही जितना ही पास आपके नेत्र के पास कोई भी ऑब्जेक्ट आएगा उतना ही आप नेत्र को छोटा करेंगे तो उसका नेत्र गोलक का साइज घटेगा, फोकस दूरी ऑटोमेटिक घटेगा, और जितना ही दूर होगा उतना ही आपका नेत्र बढ़ते हुए जाएगा और उसका फोकस दूरी बढ़ते हुए जाएगा। तो राइट आंसर फिलहाल नौ नंबर का याद रखेंगे ऑप्शन ए।
आगे बढ़ेंगे सर, दस नंबर प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, जल्दी से पढ़िए और सभी स्टूडेंट इसका सही आंसर कमेंट करेंगे। क्या पूछ रहा है कि यदि एक किरण अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित हो तो परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगी। आपको बताना है कि एक अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित किरण हो रहा है तो परावर्तन जब उसका होगा तो किस बिंदु से गुजरेगा। देखते हैं कितने छात्र की तैयारी बिल्कुल फिजिक्स का शानदार है, क्योंकि लाइट चैप्टर तो आप किसी भी कहीं से भी तैयारी कर रहे होंगे, किसी भी ऑफलाइन क्लास से जुड़े होंगे, बहुत पहले समाप्त हो चुका होगा। इसे सभी छात्र कमेंट करेंगे, सब किसी के कमेंट का इंतजार हो रहा है। देखते हैं कितने स्टूडेंट इसका सही आंसर कमेंट करते हैं। तो जितने भी छात्रों का कमेंट आ रहा है कि sir option C, option C आपका चला आंसर बिल्कुल राइट है। दस का सही आंसर ऑप्शन सी पे दिया गया वक्रता केंद्र से। आगे बढ़ेंगे सर, ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए क्या आपसे पूछ रहा है कि समांग माध्यम में प्रकाश गमन करता है। आपको बताना है कि कोई अगर समांगी माध्यम है, होमोजीनियस मीडियम है, तो उसमें प्रकाश कैसे गमन करेगा। तो याद रखेंगे जब माध्यम चेंज नहीं होगा तब तक प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है और straight line. Right answer option A याद रखना है। आगे बढ़ेंगे सर, बारह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि यदि एक प्रिज्म से एक वर्णी प्रकाश गुजरे तो इसका नहीं होगा। आपको बताना है कि अगर हम प्रिज्म से एक वर्णी प्रकाश गुजारेंगे तो इसका कौन सा क्रिया नहीं होगा। ध्यान से देखिएगा, तो क्या नहीं होगा सर, तो ऑप्शन ए वर्ण विक्षेपण इसका नहीं होगा। बाकी अपवर्तन होगा क्योंकि माध्यम चेंज हो रहा है, जब अपवर्तन होगा तो आप जानते हैं कोण पे प्रभाव पड़ेगा तो उसका विचलन भी होगा। लेकिन वर्ण विक्षेपण में क्या होता है, प्रकाश जब प्रिज्म से गुजरता है तो उसको सात रंग में बांट दिया जाता है। लेकिन अपने से प्रश्न क्या पूछा था कि एक वर्णी प्रकाश है, उसका कोई कलर ही नहीं है, एक ही कलर है, तो उसका आप क्या बांटेंगे, तो उसका वर्ण विक्षेपण नहीं हो पाएगा। आगे बढ़ेंगे सर, तेरह नंबर प्रश्न देखिए आपसे क्या पूछा कि एक शीशे के टुकड़े के पृष्ठ संकेंद्री गोलों के भाग हैं जिनकी त्रिज्याएं असमान है, इस टुकड़े की प्रकाशित शक्ति क्या होगी। जल्दी से बताइएगा। कह रहा है कि एक शीशा का टुकड़ा है जिसका पृष्ठ संकेंद्री जो है वो गोला का एक हम भाग लिए हैं और उस सब का त्रिज्या जो है असमान है, अर्थात कि अलग अलग है, अनइक्वल है, तो आपको बताना है कि इस टुकड़े का प्रकाशित शक्ति कितना होगा। सीधे सीधे एनसीईआरटी से प्रश्न उठाकर छापा गया है, बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो क्या होगा सर, शून्य, जीरो। राइट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन सी हो जाएगा। चौदह नंबर प्रश्न देखिए, इसी टाइप का प्रश्न है, सभी आपके बुक से लिया गया है। कह रहा है कि कांच के उत्तल लेंस की वायु में शक्ति होती है। कांच के उत्तल लेंस का वायु में शक्ति अर्थात कि द पावर पूछा है कि power of a convex lens of glass in air is, वायु में क्या होता है, आपके बुक में स्पष्ट रूप से लिखा गया है पॉजिटिव, धनात्मक, प्लस साइन होगा। आगे बढ़ेंगे सर, पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए और आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। कह रहा है आपसे कि कांच के अवतल लेंस की वायु में शक्ति होती है। देखिए ध्यान से, चौदह नंबर में आपको सभी प्रश्न मिल गया। उत्तल लेंस पूछा था, पंद्रह में क्या पूछ रहा है, अवतल लेंस। तो चौदह का आंसर क्या था, धनात्मक, और अवतल लेंस रहेगा तो क्या होगा, ऋणात्मक, निगेटिव। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, याद रखिएगा पंद्रह का राइट आंसर है।
आगे बढ़ेंगे, सोलह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पवन विद्युत जनित्र में कुंडली को घुमाने का काम मूलतः करती है। सभी स्टूडेंट इसका सही सही आंसर दीजिएगा। पूछा आपसे कि पवन जो विद्युत जनित्र हम लोग बनाते हैं उसमें कुंडली को घुमाने का कार्य कौन सा करता है। बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, इसका राइट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन बी गतिमान हवा। आगे बढ़ेंगे सर, सत्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि अभिक्रिया दिया है, अभी अभिक्रिया में आपका अभिकारक दिया है Z N O plus C U है और यहाँ से प्रोडक्ट प्राप्त हो रहा है Z N plus C O two. तो इसमें पूछ रहा है आपसे कि कौन अपचयित होता है, पूछा है कि इसमें कौन अपचयित होगा, तो किसका अपचयन हो रहा है। देखिए यहाँ से ओ गायब हुआ है जेड एन का जिंक का, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जेड एन ओ। ये सभी बुक से कॉमन सेंस पे बेस्ट प्रश्न है, बिल्कुल आसान आसान टाइप प्रश्न है, ऐसे ही प्रश्न आते हैं परीक्षा में। पूछ रहा है आपसे कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन है, जल्दी से आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। पूछा है which gas is responsible for global warming, तो सीओ टू याद रखेंगे। राइट आंसर क्या होगा sir, CO two carbon dioxide global warming के लिए उत्तरदायी गैस है, आप पढ़े होंगे। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन प्रबल क्षारक है, आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है कि इसमें से कौन जो है वो प्रबल क्षारक है, तो ध्यान से देखिए, देखते हैं कितने स्टूडेंट इसका राइट आंसर दे पाते हैं। सभी स्टूडेंट उन्नीस नंबर प्रश्न का आंसर कमेंट करेंगे, तो जितना भी छात्रों का आंसर आ रहा है ऑप्शन ए एन ए ओ एस, तो आपका चला आंसर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे सर, बीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि जब कल्ली चूना पर जल डाला जाता है तब किस प्रकार की अभिक्रिया होती है, बताइएगा। जब हम कल्ली चूना पर जल डालेंगे तो कौन सी अभिक्रिया होगा, तो वो अभिक्रिया होता है एक्जोथर्मिक, ऊष्माक्षेपी। जब चूना पर जल डालते हैं, कली चूना है, तो उसमें से क्या होगा, ऊष्मा निकलता है, तो कौन सा अभिक्रिया होगा, ऊष्माक्षेपी। आगे बढ़ेंगे सर, इक्कीस नंबर प्रश्न, सभी आपके केमिस्ट्री से प्रश्न चल रहा है। कह रहा है धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र, वॉशिंग सोडा का केमिकल फॉर्मूला आपको बताना है। ये तो प्रश्न काफी बार रिपीट करता है, आप चाहे कोई भी मॉडल पेपर पढ़ें, पीछे भी हम लोग काफी मॉडल पेपर की चर्चा किए हैं, तो यहाँ से आपको पता चलता है। अगर आप लगातार क्लासेस से जुड़े हैं तो कौन कौन से प्रश्न वीवीआई टाइप के होते हैं जिनके पूछे जाने की संभावना सबसे ज्यादा होता है, उसी में से एक प्रश्न है इक्कीस नंबर। ये तब तक काफी स्टूडेंट कमेंट कर चुके हैं कि सर ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, N A two C O three ten S two O, धोने का सोडा पूछा था, वॉशिंग सोडा, राइट आंसर यही हो जाएगा। आगे देखिए बाईस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है मेंडलीव के आवर्त सारणी में वर्ग की संख्या कितनी है, बताइएगा। मेंडलीव के आवर्त सारणी से प्रश्न आ गया, पूछ रहा है कि वर्ग की संख्या कितना है सर, ग्रुप्स पूछा है यहाँ पे, देखिए ध्यान से, तो कितना होगा, ऑप्शन सी आठ, राइट आंसर याद रखिएगा। एक एक प्रश्न का आंसर जरूर दीजिए, नहीं मालूम है तो मैं इसलिए सही आंसर बता रहा हूं कि आपको इसको रटते चलना है क्योंकि सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है। आगे देखेंगे तेईस नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि पादप में फ्लोएम उत्तरदायी है। पादप में फ्लोएम किस लिए उत्तरदायी है आपको बताना है, नहीं मालूम है तो याद रखेंगे भोजन के संवहन के लिए फ्लोएम उत्तरदायी होता है। जाइलम का कार्य, फ्लोएम का कार्य, इसका पादप में क्या कार्य है, किस लिए उत्तरदायी है, सभी आपके सिलेबस के बिंदु हैं।
आगे देखेंगे ध्यान से 24 नंबर प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है। सर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसे पौधे का प्रकाश संश्लेषी इकाई कहते हैं। आपको बताना है प्रकाश संश्लेषी इकाई किसे कहा जाता है। ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है क्लोरोप्लास्ट को, किसे हम कहेंगे sir? Chloroplast, option A right answer हो जाएगा। 25 नंबर प्रश्न देखते हैं कितने छात्र इसका सही सही आंसर दे पाते हैं। ये प्रश्न गलत नहीं आपको करना है। पूछ रहा है मस्तिष्क उत्तरदायी है, मस्तिष्क किसके लिए उत्तरदायी है? The brain is responsible for. तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शारीरिक संतुलन के लिए, इनमें से सभी राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी आपको कलर करना है ओएमआर सीट पे। आगे देखिए 26 नंबर प्रश्न बिल्कुल आपसे बउआ टाइप प्रश्न है। कह रहा है कि एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं। आपको बताना है कि एक वयस्क मनुष्य में कितने दांत होते हैं। How many teeth does an adult person है। आप ये तो बचपन से रटते आ रहे हैं, ये तो ऐसे ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में मिले तो खोज कर जरूर बना देना चाहिए, क्योंकि इसमें गलत होने का चांस 0% है। जितने भी छात्र कह रहे हैं कि सर ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, तो बिल्कुल चला आपका तैयारी बिल्कुल शानदार है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 32। आगे बढ़ेंगे सर 27 नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं। पादप में जो अपशिष्ट पदार्थ है वो कहाँ पे संचित रहते हैं आपको बताना है। तो ध्यान से देखिएगा पादप में अपशिष्ट पदार्थ जो होते हैं वो पत्तियों में, छाल में, कोशिकीय रिक्तिकाओं में सब में संचित रहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज, अर्थात कि इनमें से सभी। आगे देखिएगा 28 नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि मेंडल ने अपने प्रयोग में किस पौधे का चयन किया था। आपको बताना है कि मेंडल ने अपने प्रयोग में किस पौधे का चयन किया था सर, तो ऑप्शन ए मटर का राइट आंसर याद रखेंगे, मटर। ये सभी जो प्रश्न आप देख रहे हैं ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर क्वेश्चन बैंक आप याद किए होंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि कितना बार ये पूछा गया प्रश्न है। 29 नंबर प्रश्न देखिए, 29 नंबर क्या पूछ रहा है कि निम्नलिखित में नर युग्मक कौन है। मादा नहीं पूछा है, पूछ रहा है कि चार ऑप्शन में से कौन नर युग्मक है। तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर ऑप्शन ए पे दिया गया है स्पर्म, शुक्राणु जो है ये सिर्फ नर युग में पाया जाता है। आगे देखिएगा 30 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है सर कि जिब्रेलिन है, जिब्रेलिन क्या है आपको बताना है। देखते हैं कितने स्टूडेंट का तैयारी बायोलॉजी का शानदार है। पूछ रहा है कि जिब्रेलिन क्या है, जल्दी से बताइएगा। तो जितने भी छात्र कह रहे हैं कि सर एक टाइप का ये हार्मोन है, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। याद करते चलिएगा। 31 नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पत्तियों का मुरझाना किस हार्मोन के कारण होता है। आपको बताना है कि पत्तियां जो मुरझा जाती है वो किस हार्मोन के चलते होता है सर, एब्सिसिक अम्ल। इसका क्या आंसर हो जाएगा, एब्सिसिक अम्ल। आपके बुक में सीधे सीधे प्रश्न उठाकर पूछ रहा है। आगे बढ़िएगा, देखिए टेक्स्ट बुक आपको कोई भी सब्जेक्ट हो बार बार पढ़ लेना चाहिए, चाहे आप कोई भी पढ़ते होंगे, चाहे एनसीईआरटी पढ़ें या एससीईआरटी पढ़ें। साइंस में यही बेनिफिट है कि कुछ भी आप पढ़ सकते हैं, सिलेबस एक जैसा है। भारती भवन, आलोक भारती, जो भी आप पढ़ते होंगे वो पढ़ सकते हैं, लेकिन बुक जरूर लाइन बाय लाइन आपको पढ़कर समाप्त कर देना चाहिए, क्योंकि वहां से सीधे सीधे काफी प्रश्न मिल जाते हैं।
बत्तीस नंबर प्रश्न का देखते हैं कितने छात्रों का आंसर राइट आता है। पूछ रहा है प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होता है सर? तो दिन में। क्यों दिन में? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण में आप जानते हैं सूर्य का प्रकाश चाहिए, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ेंगे सर, तैंतीस नंबर प्रश्न देखिए, पिक्चर बेस्ड प्रश्न है। प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है, चित्र में ए भारण है तथा बी एवं सी संयोजक तार है। जब विद्युत स्रोत एस परिपथ पूरा करने के लिए जोड़ा जाए तो लघु पथन के लिए उत्तरदायी कौन सा होगा? इसमें क्या पूछा है कि ए जो है इसमें भारण है, यहाँ पे देखिए ए जो है क्या है भारण, और बी और सी जो है ये संयोजक तार है, और जब विद्युत स्रोत को एस से जब परिपथ पूरा करने के लिए इसको हम लोग जोड़ेंगे तो पूछ रहा है लघु पतन के लिए कौन उत्तरदायी होगा? तो ध्यान से देखिएगा तैंतीस नंबर का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। यहाँ पे देखिए कौन उत्तरदायी होगा, बी। तो राइट आंसर दिया गया है बी ऑप्शन पे, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा और बी इसका नाम भी है। आगे बढ़ेंगे, चौंतीस नंबर प्रश्न देखिए आपसे पूछ रहा है कि वोल्टता V1 पर शक्ति P1 का एक प्रतिरोधक वोल्टता V2 पर शक्ति P2 के प्रतिरोधक की श्रेणी से जुड़ा है, समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिएगा सभी लोग कि इसका समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। तो ये सीधे सीधे बुक का फॉर्मूला है, तो V1 स्क्वायर बटा P1 plus V2 square बटा P2, ये फॉर्मूला आप पढ़े होंगे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यही ऑप्शन ए। आगे बढ़ेंगे सर, पैंतीस नंबर प्रश्न पूछ रहा है कि जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण निम्नलिखित में कौन नहीं है, अर्थात कि ये चार ऊर्जा स्रोत दिया गया है, इसमें से कौन जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत उदाहरण नहीं है, अर्थात कि बायोमास एनर्जी का उदाहरण नहीं है। तो देखिए ध्यान से ऑप्शन सी न्यूक्लियर एनर्जी अर्थात कि नाभिकीय ऊर्जा जो है ये जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है, बाकी कोयला, बायोगैस, पेट्रोलियम ये सभी बायोमास एनर्जी है। आगे बढ़ेंगे, छत्तीस नंबर प्रश्न भी आपके बहुत बार रिपीटेड प्रश्न है, कितना बार इसको पूछा गया है मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितना होना चाहिए, चाहे मिनिमम स्पीड। देखिए कम से कम पूछ रहा है कि जो पवन विद्युत जनित्र बनाते हैं तो उसमें कितना पवन का चाल होना चाहिए सर, तो राइट आंसर याद रखेंगे ऑप्शन ए, कम से कम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि कम से कम पूछा था, मैक्सिमम नहीं पूछ रहा है। आगे देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि जब शॉर्ट सर्किट होता है उस समय परिपथ का प्रतिरोध, धारा नहीं पूछ रहा है, प्रतिरोध पूछ रहा है कि लघु पतन के समय परिपथ का प्रतिरोध क्या होगा। जितने भी छात्र पढ़े होंगे वो कहेंगे कि सर बहुत कम हो जाता है, तो राइट आंसर याद रखिएगा ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न पढ़िए और आंसर देने का प्रयास कीजिएगा। प्रश्न आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है, अर्थात कि विद्युत शक्ति निकालने के लिए, इलेक्ट्रिक पावर निकालने के लिए हम लोग इसमें से कौन सा फार्मूला का यूज कर सकते हैं। देखिए इलेक्ट्रिक शक्ति निकालने के लिए आई स्क्वायर आर भी हम लगा सकते हैं, वी आई भी लगा सकते हैं, वी स्क्वायर बट्टा आर भी लगा सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द दीज में से सभी राइट आंसर ऑप्शन डी पे दिया गया है। नाइन नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि आंख के लेंस की वक्रता त्रिज्या को नियंत्रित करती है।
आंख के लेंस के वक्रता त्रिज्या को इसमें से कौन सा नियंत्रित करती है, यही आपको बताना है। याद रखेंगे ऑप्शन सी पक्षांबी मांसपेशियां। जितने छात्र कमेंट कर रहे हैं आपका आंसर बिल्कुल सही है। चालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, एक अवतल दर्पण द्वारा उत्पन्न आवर्धन धनात्मक होगा यदि बिंब की स्थिति, अर्थात कि अगर अवतल दर्पण का आवर्धन जो होता है वो अगर धनात्मक प्राप्त हो रहा है तो उसमें बिंब कहाँ है, यही आपसे पूछा है, ऑब्जेक्ट को हम लोग कहाँ रखे हैं। तो इसका राइट आंसर है सर ऑप्शन ए। क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन ए, ध्रुव और फोकस के बीच रहेगा तभी क्या होगा, आवर्धन जो होगा धनात्मक होगा। नीचे देखिए पूरा अस्सी ऑब्जेक्टिव वाला प्रश्न है, आगे तमाम प्रश्न है, लेकिन आज के क्लास को हम लोग यहीं पे रुकेंगे। आपको और सब्जेक्ट भी पढ़ते रहना है। आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, चालीस में से आपका कुल कितना प्रश्न आपने सही सही आंसर दिया है। कोई भी प्रश्न आपको नहीं मालूम होगा तो याद जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहाँ पे प्रश्न दिया गया है। कल फिर हम लोग इसी समय मिलेंगे तो इसके आगे के प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, सभी विषय पे बराबर ध्यान दीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।